Hey guys, welcome back to the channel. My name is Jeet और लास्ट वाली video में हमने हमारी जो jupiter है उसकी minor सर्विसिंग की थी। अब जो major सर्विसिंग है उसको करने वाले हैं। अब बेसिकली major सर्विसिंग में जो भी काम हमने minor सर्विसिंग में किया था वो तो होना ही है, लेकिन उसके अलावा कुछ और स्टेप्स हैं जो कि ऐड हो जाते हैं। तो इस video में हम उनके बारे में बात करने वाले हैं। तो अगर आप ओवरऑल आपकी स्कूटी की service करने वाले हैं सिक्स थाउजेंड किलोमीटर्स वाली, तो फिर आप पहले वो वाली video देखें और उसके बाद ये वाली video देखें। और अगर आपको पता है कि basic सर्विसिंग में क्या होता है, मतलब जो हर 2000 या 3000 किलोमीटर पर हम जो service करते हैं उसके अंदर क्या होता है, तो फिर आप जो 6000 वाली service पे आपको क्या करना चाहिए मेरे ओपिनियन में, वो जानने के लिए आप इस video को देख सकते हैं। तो बस ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और सीधा जो प्रोसेस है major सर्विसिंग का वो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो इसका engine oil है वही change करना होता है, लेकिन वो जैसे कि मैंने बताया minor service में हमने कवर कर लिया था उस वाली video में। तो अभी सेकेंड चीज़ जो बचती है फ्लूइड्स के मामले में सबसे इंपॉर्टेंट, वो है गियर ऑयल। तो हर 6000 किलोमीटर पे मैं प्रीफर करता हूँ कि इसका गियर ऑयल वो मैं change कर दूँ। तो गियर ऑयल change करने के लिए हमें नीचे एक 13 मिलीमीटर का बोल्ट है उसको खोलना है, लेकिन उससे पहले ये वाला जो बोल्ट है इसको हम थोड़ा सा लूज़ कर लेंगे, because अगर ये लूज़ नहीं हो पाएगा और हम ड्रेन बोल्ट को निकाल लेंगे तो फिर हम फ्लूइड है वो ऐड नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं इसको लूज़ कर लेता हूँ, बस इतना काफ़ी है। अब जो नीचे ये 13 मिलीमीटर वाला बोल्ट है इसको ओपन करते हैं और इसको पूरा निकालने से पहले एक डिस्पोजेबल ग्लास है उसका यूज़ कर रहा हूँ मैं, जो गियर ऑयल है उसको कलेक्ट करने के लिए। वैसे मेस तो होगा because जो brake वाला वायर है वो बीच में आ रखा है, पर फिर भी ट्राई करते हैं कि कम मेस क्रिएट करें। और एक चीज़ जो मैं बताना भूल गया वो मैं अभी ऐड कर देता हूँ। गियर ऑयल है उसको ड्रेन करते टाइम आप स्कूटी को थोड़ा चला लें पहले पाँच या दस किलोमीटर। वो जब आप engine oil निकालें उसी टाइम आप उसको इंजन को वार्म अप तो कर ही रहे हैं, तो आप उसको चला ही लें, जिससे क्या होगा कि जो गियर ऑयल है उसकी विस्कोसिटी है वो थोड़ी कम हो जाएगी और गियर ऑयल है वो प्रॉपरली ड्रेन हो पाएगा। तो अभी जो गियर ऑयल है उसको ड्रेन होने देते हैं और उसी टाइम पे जो अपन फिल बोल्ट है उसको पूरा ओपन कर लेते हैं। राइट, तो अभी जो गियर ऑयल है वो ड्रेन हो चुका है और अभी इसका जो ड्रेन बोल्ट है उसको लगाने की बारी है। तो ड्रेन बोल्ट को मैंने क्लीन कर लिया है नॉर्मल कपड़े की हेल्प से, और साथ ही साथ इसका जो ये क्रश वॉशर है इसको भी कर लिया है। वैसे ये replace कर देना चाहिए, बट किसी भी रीज़न की वजह से आपको ये नहीं मिल रहा है या फिर आप इसको replace नहीं कर सकते हैं, तो आप अच्छे से check कर लें कि ये डैमेज ना हो। इस साइड से देख लें और इस साइड से भी, अगर इससे ज़्यादा बुरी कंडीशन में है तो फिर आप इसको यूज़ ना करें। तो इसको मैं फिर से यूज़ करने वाला हूँ because मैं जो किट है मैंने वो थोड़े दिन पहले ही change किया था, मतलब लास्ट जो मैंने service की थी। और ओवरऑल जो इसका किट है उसके साथ ही ये वॉशर्स मिलते हैं, अलग से ये मिलते नहीं हैं। और वो किट है वो मैं ट्वेल्व थाउजेंड किलोमीटर्स पर replace करना प्रीफर करता हूँ। और साथ ही साथ ये जो एरिया है जहाँ पर आप जो ड्रेन बोल्ट है उसको लगाने वाले हैं उसको भी आप मेक श्योर क्लीन कर लें।
और अभी जो ये बोल्ट है इसको टाइट करना है। तो इसको जब ये हैंड टाइट हो जाए उसके बाद जस्ट वन फोर्थ टर्न है वो रोटेट करना है, अदरवाइज जो क्रश वॉशर है वो डैमेज हो जाएगा। एंड दैट्स इट. तो अब गियर ऑयल है उसको फिल करने की बारी है। और यूजुअली जो jupiter है उसके अंदर टी वी एस रिकमेंड करती है कि आप जो ट्रू फॉर engine oil आता है उसको ही as a gear oil use करें। लेकिन मैंने कैस्ट्रॉल का engine oil यूज़ किया था टेन डब्ल्यू थर्टी, और उसके साथ ये जो पाउच आता है गियर ऑयल का ये एज ए फ्री भी आया था, तो अभी मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ। तो जो गियर ऑयल है और जो engine oil है उसका मैं जो मेरा एक्सपीरियंस होगा वो आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो अभी के लिए ये जो पाउच है इसको यहाँ से कट करते हैं। इसकी क्वांटिटी 120 ml है और जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो फिल बोल्ट है उसके जस्ट पास में यहाँ पर भी 120 ml लिखा हुआ है। तो इस पाउच के अंदर जितना भी गियर ऑयल है वो हमें इसके अंदर फिल करना है और उसके बाद जो ड्रेन बोल्ट है उसको लगा देंगे। तो इसको कट करना है और उसके बाद इन्होंने ये ट्यूब के आगे एक एक्सटेंशन बना रखा है जिसकी वजह से इसको पोर करना काफ़ी ईजी हो जाता है। तो इसको आप आराम आराम से पोर करें। अगर आप थोड़ा ज़्यादा स्पीड से पोर करने की कोशिश करेंगे तो फिर वो फिल होने की बजाय वो बाहर निकलने लगेगा। और अभी जैसा कि आप देख सकते हैं जो गियर ऑयल है वो फ्लो हो रहा है। That means कि हमने इसको, इसका जो लेवल है वहाँ तक फिल कर दिया है। 120 ml इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है और इस पाउच की क्वांटिटी भी 120 ml ही थी, तो हमने ओवरफिल तो इसको बिल्कुल भी नहीं किया है। तो बस अभी जो ये बोल्ट है इसको टाइट करना है और इसके वॉशर के साथ भी वही प्रिकॉशन रखनी है जैसी मैंने नीचे वाले के साथ बताई थी, और इसको भी उतना ही टाइट करना है। तो अभी नेक्स्ट जो स्टेप है वो होने वाली है जो पीछे वाला टायर है उसको रिमूव करेंगे, क्योंकि जो पीछे वाले ड्रम ब्रेक्स हैं उनकी क्लीनिंग करनी है हमें। तो पीछे वाला टायर रिमूव करने के लिए आप या तो इसको ग्राउंड के ऊपर कुछ इस तरीके से फोर्स करके ये जो नट है इसको लूज़ कर सकते हैं, या फिर आप जो पीछे वाला brake है उसको भी यूज़ कर सकते हैं। और इसका जो ड्रम है वो कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो चुका है और वो जो सेम लाइन है जो brake शूज़ हैं उनके ऊपर भी आ गई है। लेकिन अभी के लिए इनको क्लीन कर लेते हैं, उसके बाद जब ड्रम है उसको replace करवाएंगे उसी टाइम जो brake शूज़ हैं उनको भी replace कर देंगे। तो इनको एक बार मैं 220 ग्रिट के सैंड पेपर की हेल्प से क्लीन कर रहा हूँ और सेम चीज़ ये जो ड्रम है मैं इसके साथ भी करने वाला हूँ। तो बस इनमें इतना ही है, इनको क्लीन करना है और इनको फिर से असेंबल कर देना है। वैसे इनके बारे में आपको डिटेल में जानना है तो आई बटन में video आ जाएगी, वो आप देख सकते हैं। ऑलराइट, तो इनकी क्लीनिंग के बाद ये कुछ इस तरीके से दिख रहे हैं। और जैसे कि मैंने पहले बोला ये ड्रम है ये यूज़ करने लायक नहीं है। अगर आप इस कंडीशन में आपका ड्रम है वो आपको मिलता है तो आपको उसको change करना पड़ेगा। बट अभी के लिए मैं इनको install कर रहा हूँ, सेपरेट video आएगी ड्रम change की। और अगर आपकी स्कूटी में पीछे ड्रम ब्रेक्स हैं वैसे ही आगे भी ड्रम ब्रेक्स हैं तो फिर आपको टायर आगे वाला भी निकालना पड़ेगा। बट इस केस में इसमें डिस्क ब्रेक्स हैं तो सिर्फ ये जो दो 12 मिलीमीटर के बोल्ट्स हैं इनको खोल करके हम इसको निकाल लेंगे, फिर brake पैड्स हैं उनको क्लीन कर लेंगे। और अगर change करने की ज़रूरत पड़ती है तो आप उनको भी change कर सकते हैं।
और वैसे डिस्क ब्रेक्स की जो maintenance होती है और brake पैड्स change कैसे करते हैं उसके ऊपर भी मैंने डिटेल में video बना रखी है इसी स्कूटर के ऊपर, तो आप चाहें तो वो भी चेकआउट कर सकते हैं। और अभी जैसा कि आप देख सकते हैं इसका जो brake पैड है उसके अंदर काफ़ी मटेरियल बचा हुआ है, लेकिन साथ ही साथ आप ये चीज़ भी देख पा रहे होंगे कि जो brake डस्ट है वो कलेक्ट होकर के ये जो स्लॉट्स बने हुए हैं इसके अंदर, इनके अंदर जमा होने लग गई है और इसकी वजह से जो ब्रेकिंग की जो इफेक्टिवनेस है उस पर फ़र्क पड़ता है। तो हम इनको अच्छे से क्लीन कर लेंगे और फिर इनको असेंबल करना है। एज़ यूजुअल आपको डिटेल में चाहिए तो मैंने बताया कि मैंने video बना रखी है, आप उसको देख सकते हैं। ऑलराइट, तो अभी इन सारी चीज़ों की क्लीनिंग हो गई है। अभी ये जो कैलिपर की guide पिंस हैं इनके ऊपर थोड़ा सा मुझे सिलिकॉन ग्रीस यूज़ करना है। एक चीज़ आप दिमाग में रखें कि इस पर आप सिलिकॉन ग्रीस के अलावा कुछ भी यूज़ ना करें। अगर आप सिलिकॉन ग्रीस के अलावा कुछ भी यूज़ करेंगे तो ये जो रबर के बूट्स हैं, ये वाला और ये वाला, ये दोनों कट जाएंगे। मतलब जो रबर है वो डिग्रेड हो जाता है। चाहे आप ग्रीस यूज़ कर लें, चाहे आप वैसलीन यूज़ कर लें, सारी चीज़ें हैं। वैसलीन तो खैर ग्रीस से कम डैमेज करती है, पर फिर भी ओवर the time ये डैमेज हो जाते हैं और ये चीज़ें मिलना बहुत मुश्किल होती है। तो इसलिए यहाँ पर आप कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। सिलिकॉन ग्रीस मारुति की जो service सेंटर्स हैं मारुति सुजुकी के, वहाँ पर मिल जाता है। मेरे एक सब्सक्राइबर ने बताया था, range four two one as far as I remember, अगर नाम सही लिया है तो शाउट आउट। और उसके अलावा बजाज के जो service सेंटर होते हैं वहाँ पर भी मिल जाता है। यूजुअली बजाज वाले क्या करते हैं कि जब वो major किट change करते हैं मास्टर सिलेंडर का, आगे या पीछे वाले का, तो वो ये जो ग्रीस का पैकेट होता है ये अलग से रख लेते हैं, काम में नहीं लेते इसको, या फिर कम काम में लेते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में ये काफ़ी हेल्पफुल हो जाता है। मेरे पास ये प्लेंटी ऑफ है क्योंकि मैंने काफ़ी सारे मास्टर सिलेंडर के major किट change किए हैं। मैं यूज़ कर लेता हूँ पर फिर भी इतना ग्रीस है वो यूज़ नहीं होता है major किट replace करने में, तो ये बच जाता है, इसलिए मेरे पास पड़ा है। वैसे बहुत महंगा आता है, शायद आठ सौ नौ सौ रुपये का आएगा छोटा सा बॉक्स। अगर सस्ता हो गया है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में, नहीं सॉरी कमेंट सेक्शन में बता देना, मेरी भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। और ये जो guide पिंस हैं इनको फ्री रखना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि काफ़ी बार ये चीज़ आप में से काफ़ी लोग रिलेट कर पाएंगे। जो brake पैड्स होते हैं वो एक brake पैड ज़्यादा घिसता है, एक brake पैड कम घिसता है, वो guide पिंस जैम होने की वजह से ही होता है। तो अगर आप ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से अभी आपको आइडिया हो गया होगा कि आपको किस चीज़ के ऊपर काम करना है। और ब्रेक्स के बाद अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो होने वाली है जो वेरिएटर कवर है उसके अंदर के जितने भी पार्ट्स हैं उन सब की क्लीनिंग करना, उनको इंस्पेक्ट भी कर लेंगे और अगर कोई पार्ट है वो डैमेज होगा या replace करने की ज़रूरत पड़ेगी तो फिर उसको replace भी कर देंगे। और वैसे यहाँ पर आप दो मेन रीजंस हैं जिनकी वजह से आप इसको ओपन करना चाहेंगे। पहला है अगर किक है वो काम नहीं करती है, जो Kick Starter वो काम नहीं करता है तो करते हैं। और दूसरा इसके अंदर जब Handle Vibration की प्रॉब्लम आती है तब हम इसको check करते हैं मैन्युअली, वरना पीरियोडिकली तो इनको क्लीन करने के लिए check करना होता ही है। तो वैसे इन दोनों टॉपिक्स के ऊपर मैंने डिटेल में video बना रखी है तो आप उसको देख सकते हैं।
अभी मैं जस्ट इनको ओपन करके क्लीन करने वाला हूँ और इसमें किक की प्रॉब्लम वो फिर से आ गई है तो उसको भी रिजोल्व करूँगा, तो वो आपको थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में देखने को मिलेगा। और इसका जो ये वाला पार्ट है जहाँ से बेसिकली इसमें एयर है वो आती है, उसके अंदर एक छोटा सा फ़िल्टर लगा हुआ होता है, ये रहा कुछ इस तरीके से। और जैसा कि आप देख सकते हैं इसने काफ़ी सारे जो डस्ट पार्टिकल्स हैं उनको रोका भी है। इसको सीवीटी फ़िल्टर बोलते हैं और ये नेसेसरी क्यों है वो मेरे ख्याल से आपको पता चल ही गया होगा। तो इसको क्लीन करके फिर से लगा देना, अगर ये डैमेज है तो इसको replace करना पड़ेगा। राइट, तो क्लीनिंग हो चुकी है, अब इन सबको फिर से फिट करना है, तो मैं ये सब कर लेता हूँ। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है उसकी तरफ मूव ऑन करेंगे। और अभी जो नेक्स्ट स्टेप है वो होने वाली है, सबसे पहले तो इसकी जो यूटिलिटी बॉक्स है उसको ओपन करेंगे। उसके बाद air filter, secondary air filter और कार्बोरेटर है, उन तीनों चीज़ों की जो maintenance है उसका प्रोसीजर है वो करेंगे। तो सबसे पहले तो ये जो यूटिलिटी बॉक्स है इसको ही खोल लेते हैं। सर्दी में यार टूल्स भी बहुत ठंडे हो जाते हैं। साथ ही साथ ये जो पैनल है इसको भी निकालना पड़ेगा। और अब जो फ्यूज़ है उसको निकाल लेते हैं एक बार। और उसके बाद जो बैटरी कंपार्टमेंट है उसमें से बैटरी को निकालेंगे। इसके दोनों जो टर्मिनल्स हैं उनको check करेंगे, कोई कोरोजन वगैरह तो नहीं है। अगर कोरोजन है तो फिर उसको जो एमरी पेपर होता है 320 ग्रिट या फिर उससे ऊपर का, उसकी हेल्प से सैंड डाउन करके और फिर से इनको बोल्ट ऑन कर देंगे। और साथ ही साथ जो बैटरी ग्रीस आता है उसको अप्लाई करना है, वो नहीं है तो फिर आप वैसलीन जो पेट्रोलियम जेली आती है उसको भी अप्लाई कर सकते हैं। अभी साथ ही साथ इसका जो वाटर का लेवल है, डिस्टिल वाटर का, उसको भी check करेंगे। और जो वाटर का लेवल होता है उसको check करने के लिए आपको जो बैटरी है उसके आगे मिनिमम और मैक्सिमम मार्क्स दिखेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मिनिमम लिखा हुआ है और यहाँ पर मैक्सिमम लिखा हुआ है। तो आप बैटरी है उसको ग्राउंड सरफेस के ऊपर रख के, मतलब किसी समतल जगह पर रख के एक टॉर्च की हेल्प से इसका जो वाटर लेवल है वो check कर लें। वो मिनिमम और मैक्सिमम के बीच में होना चाहिए। अगर कम हो तो फिर आप ये जो टैब्स हैं इनको ओपन करके इंडिविजुअली जो वाटर है डिस्टिल वाटर उसको आप फिल कर सकते हैं। एक चीज़ मेक श्योर करनी है, ना ही तो आपको एसिड डालना है, ना ही आपको सिंपल जो पानी होता है वो डालना है। आपको इसमें सिर्फ और सिर्फ डिस्टिल वाटर ही फिल करना है। और ये उन्हीं बैटरीज़ के साथ होता है जिनके साथ कुछ इस तरीके की पाइप आती है। ये बेसिकली maintenance वाली बैटरीज़ होती हैं, इनको maintenance की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन आजकल ज़्यादातर व्हीकल्स में maintenance फ्री बैटरीज़ आ रही हैं, तो उनके अंदर आपको ऐसा कुछ करना नहीं होता है। तो ये आप देख लें कि जो बैटरी आपने लगा रखी है या फिर कंपनी की तरफ से आई है वो maintenance फ्री बैटरी है या फिर उसमें maintenance रिक्वायर्ड है।
अगर रिक्वायर्ड है तो आपको maintenance करनी है, अदरवाइज़ आपको उसको एज it is ही रखना होता है। खाली जो टर्मिनल्स हैं उनके ऊपर कोरोजन है उसको check कर लें। तो अभी जो बैटरी है उसमें डिस्टिल वाटर का लेवल कम था तो मैंने उसको फिल करके उसको चार्ज पे लगा दिया है। और अभी जो यूटिलिटी बॉक्स है फाइनली उसको निकाल लेते हैं। वैसे इसके सारे फास्टनर्स वगैरह वो सब खोल लिए थे, तो इसको सीधा बस निकालना ही है। बस वो एक मोबाइल चार्जर है, उसका सॉकेट है, उसको डिस्कनेक्ट ज़रूर करना है। अभी ये जो चीज़ है ये है इसका मेन Air Filter जो है वो। तो सबसे पहले इसको खोलना पड़ेगा हमें। तो इसको खोलने के लिए सबसे पहले इस साइड में जो वेरिएटर कवर है उस वाली साइड में एक 8 मिलीमीटर का बोल्ट ये है, इसको निकालना है। और दूसरा 8 मिलीमीटर का जो बोल्ट है वो यहाँ पर है, इसको निकालना है। तो इन दो 8 मिलीमीटर के बोल्ट्स को निकालते हैं। और उसके बाद ये जो क्लैंप है इसको खोलेंगे और फिर ये वाली जो ब्रीदर की पाइप है इसको निकालना है। तो सबसे पहले इसका जो क्लैंप है उसको डिस्कनेक्ट करते हैं एंड फिर जो पाइप है उसको निकालेंगे। और लास्ट में आपको यहाँ पर एक पाइप दिख रही होगी, ये जो गियर बॉक्स है उसकी ब्रीदर पाइप है। तो ये बहुत आसानी से निकल जाती है, लेकिन अगर आपको प्रॉब्लम हो तो फिर आप जो एयर असेंबली है, एयर बॉक्स असेंबली है, उसको थोड़ा सा बाहर निकालें, फिर आप इसको निकाल सकते हैं। इन सबको साइड में कर दिया। एक यहाँ पर मैं टिप बता देता हूँ थोड़ी सी। ये जो छोटा मडगार्ड आता है ये काफ़ी वाइब्रेट करता है, क्योंकि जो एयर बॉक्स असेंबली है वो इसको होल्ड करके रखती है। तो यहाँ पर मैंने एक रबर का ग्रोमेट लगा रखा है, तो अगर यहाँ से आवाज़ आ रही हो तो आप ये सोल्यूशन कर सकते हैं। दूसरी चीज़ जो एयर बॉक्स के अंदर आवाज़ करती है, अब नई वाली में हटा दिया या इसको सही कर दिया उसका मुझे पता नहीं है। इस वाली में यहाँ पर एक प्लेट आती थी जो कि इन चार पिन्स की हेल्प से Plastic वेल्डेड रहती थी। तो उस प्लेट का मेरे पास कोई सोल्यूशन नहीं था उसको सही से फिक्स करने का, तो मैंने उसको कट करके हटा ही दिया। तो उसकी वजह से शायद थोड़ा बहुत इसमें फ़र्क आता होगा, लेकिन मुझे ऐसे मार्जिनली कुछ डिफरेंस फील हुआ नहीं है। तो अभी जो एयरबॉक्स असेंबली है उसको निकाल लेते हैं। जस्ट इसको होल्ड करके ऊपर की साइड पुल करना है एंड उसके बाद इसको यहाँ से पुल करना है और फिर जो एयरबॉक्स असेंबली है उसको हम निकाल सकते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट जो चीज़ है वो ये वाला पार्ट है, ये सेकेंडरी एयर इंडक्शन सिस्टम है, उसकी असेंबली है बेसिकली। इसके अंदर एक सेकेंडरी एयर इंडक्शन फ़िल्टर आता है जिसको हमें क्लीन करना पड़ता है। तो यहाँ पर आपको दो टेन मिलीमीटर के बोल्ट्स दिख रहे होंगे, तो हम इनको लूज़ करेंगे और उसके बाद इन बोल्ट्स को निकाल के इसको निकाल लेंगे और इससे जो भी पाइप है वो कनेक्ट रहेगी। मोस्ट केसेस में ये वाली जो पाइप है ये कनेक्ट रहती है और इसके पीछे एक पाइप और है, उन दोनों पाइप्स को डिस्कनेक्ट करेंगे और फिर इसको भी बाहर निकाल लेंगे। एक पाइप तो हमें ये डिस्कनेक्ट करनी है और जो दूसरी पाइप है वो ये वाली है। इसका जो क्लैंप है उसको प्लायर की हेल्प से पीछे कर देंगे और उसके बाद जो पाइप है उसको होल्ड करके इसको थोड़ा सा बैक एंड फोर्थ ट्विस्ट करेंगे, जिसकी हेल्प से जो पाइप है वो रिलीज़ हो जाएगी कुछ इस तरीके से। और उसके बाद आपको कार्बोरेटर को क्लीन करना है, तो उसके लिए ये दो टेन मिलीमीटर के बोल्ट्स हैं मेरे केस में। आपके केस में दो टेन मिलीमीटर के नट्स मिलेंगे, मेरे वाले ख़राब हो गए थे तो मैंने ये थोड़ा सा जुगाड़ बना रखा है। इन दो टेन मिलीमीटर के बोल्ट्स या नट्स को निकालना है, साथ ही साथ जो थ्रोटल वायर है और जो चोक वायर है जो कि मुझे change करने हैं जल्दी, उनको निकालना है। और उसके बाद जो कार्बोरेटर की बॉडी है वो आप अलग कर सकते हैं। और फिर इसको क्लीन कैसे करना है उसकी मैंने डिटेल video बना रखी है, जिसका आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, उसको आप देख लें। मुझे कार्बोरेटर वो क्लीन करना नहीं है क्योंकि मैंने लास्ट service पे इसको क्लीन किया था और अभी तक इसमें एज सच कोई इशू आया नहीं है और ना ही इसमें कोई ज़्यादा कार्बन बिल्डअप हुआ है। तो अभी जो फिल्टर्स हैं उनको क्लीन करने पर फोकस करते हैं। ऑलराइट, तो अभी जो एस ए आई असेंबली है उसमें जो फिल्टर है उस तक पहुंचने के लिए हमें वन, टू एंड थ्री ये तीन फिलिप्स सेट के जो स्क्रूज़ हैं इनको खोलना है। ये ज़्यादा टाइट नहीं होते हैं, आप भी इनको ज़्यादा टाइट ना करें। उसके बाद ये जो वाल असेंबली है इसको साइड में करना है और फिर ये जो स्टॉपर प्लेट है इसको निकालना है। इसकी जो ये नेट है ये निकल जाए तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज़ आप इसको फ्लोर की साइड करके टैप करेंगे तो भी ये निकल जाएगी। इसको साइड में रखते हैं और उसके बाद जो फ़िल्टर है वो खुद है, तो थोड़ा सा फ्लोर पर इसको टैप करते हैं और जो फ़िल्टर है वो बाहर निकल जाएगा। और जैसा कि आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं कुछ ज़्यादा अच्छी है नहीं <laughs> जबकि बिलीव it और नॉट ये सिर्फ 3000 किलोमीटर चला है, 3000 किलोमीटर में इसकी इतनी ख़राब कंडीशन है। तो अभी ये वाली असेंबली, ये जो फ़िल्टर है और साथ ही साथ ये जो इसकी नेट है और ये जो स्टॉपर प्लेट है, इनको इनको नहीं करना है हमें। इन तीनों को हम अच्छे से क्लीन कर लेंगे पेट्रोल की हेल्प से, क्योंकि पेट्रोल जल्दी वेपराइज हो जाता है। अब साथ ही साथ ये वाला जो फ़िल्टर है इसको भी निकाल ही लेते हैं। अगर आपकी जो स्कूटी है उसको आप हाईवे पे ज़्यादा यूज़ करते हैं या फिर उसमें ब्लो बाई की प्रॉब्लम आ रही है, तो ये वाली जो ट्यूब है इसके अंदर आपको engine oil इकट्ठा हुआ मिलेगा। आपको उस engine oil को, ये जो ट्यूब है इसको खोल करके बाहर निकालना है। पेट्रोल की हेल्प से आप इस ट्यूब को साफ़ कर सकते हैं और इसको फिर से लगा सकते हैं। और सेम चीज़ आपको इस ट्यूब के साथ करनी है अगर आपको इसमें भी engine oil या कोई भी टाइप का कंटेमिनेशन दिखे तो। लेकिन इस केस में ये दोनों ट्यूब्स हैं अच्छी कंडीशन में है ये, और मुझे जो ब्लो बाई की प्रॉब्लम है वो कभी फेस करने को भी नहीं मिली है इस स्कूटी में, तो मैं इनको क्लीन नहीं करने वाला हूँ। मैं सिर्फ जो Air Filter है उसको ही क्लीन करूँगा। सबसे पहले तो ये जो गैस्केट है इसी को check कर लें, अगर ये डैमेज है तो इसको change करना ही है, पर ये अच्छी खासी कंडीशन में मेरे केस में इसको ज़रूर क्लीन करना पड़ेगा। और जिस ब्लो बाई की मैं बात कर रहा था, ये बेसिकली जैसे कि मैंने पहले बताया था, जो गियर बॉक्स का जो ब्रीदर वेंट है उसकी ट्यूब है। और इधर आप देख सकते हैं थोड़ा सा जो ऑयल टाइप है वो आपको दिखेगा और मिट्टी भी यहाँ पर चिपकी हुई है। ये नॉर्मल है, लेकिन ये ज़्यादा होता तो प्रॉब्लम हो सकती थी। और ब्लो बाई की प्रॉब्लम इसलिए आती है गियर बॉक्स में बेसिकली कि जब हम हाईवेज पर कुछ ज़्यादा ही देर तक जो स्कूटर है उसको चला लेते हैं तो गियर बॉक्स का जो ऑयल है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है और कोई भी लिक्विड अगर गर्म होता है तो एक पॉइंट पर आकर के वो वेपराइज होने लगता है और वो जो वेपर्स हैं वही यहाँ पर आकर के कलेक्ट होती हैं। लेकिन ये फ्यूम्स हैं वो इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं होती कि यहाँ पर कलेक्ट हो सके। जो हवा Air Filter है वो सक करता है, उसके साथ जो इनटेक होता है उसके थ्रू चली जाती हैं और फिर कंबशन में बर्न होकर के निकल जाती हैं। लेकिन अगर यही ज़्यादा अमाउंट में आने लग जाता है तो फिर वो यहाँ पर जमा होने लगता है, जिसके लिए ये ड्रेन ट्यूब है। और साथ ही साथ जो इंजन के लिए, जो क्रैंकेस के लिए जो ब्रीदर ट्यूब होती है उसके लिए ये वाली और ये वाली ट्यूब्स हैं। तो I hope थोड़ा बहुत आपको एक्स्ट्रा ज्ञान मिल गया होगा। अभी जो सबसे पहले Air Filter का जो स्पंज वाला फिल्टर है उसको निकालते हैं और इसको अलग से क्लीन करेंगे पेट्रोल की हेल्प से। तो उसके साथ रख देता हूँ मैं सेकेंडरी एयर इंडक्शन फिल्टर के साथ। और अभी जो ये Air Filter है इसकी कंडीशन देखते हैं। तो वैसे jupiter और जहाँ तक मुझे मालूम है एक्टिवा भी साफ-साफ बोलते हैं कि do not clean air filter, replace it for every 12,000 kilometres. लेकिन अपना जो इंडियन इन्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंगली ये जो interval है इसको आपको थोड़ा सा कम करना पड़ेगा। अगर आप और ज़्यादा डस्टी इन्वायरमेंट में रहते हैं तो आपको और भी कम करना पड़ेगा। लेकिन jupiter के केस में क्या होता है कि ये जो फिल्टर है ये कुछ अलग टाइप का आता है, आप इसको क्लीन कर सकते हैं। अगर आप होंडा का Air Filter देखेंगे ना तो उसमें आपको थोड़ा-थोड़ा यहाँ पर ऑयल जमा हुआ दिखेगा, मतलब मिट्टी है वो यहाँ पर कलेक्ट होगी ना, वो गीली मिट्टी दिखेगी। वो इसलिए होता है क्योंकि उसका जो पेपर Air Filter है उसके अंदर भी पता नहीं वो किस टाइप की प्रॉपर्टी काम में लेते हैं। एक तरीके से वेट टाइप होता है फिल्टर, थोड़ा-थोड़ा मतलब उसमें ऑयल होता है, उसको आप क्लीन नहीं कर पाएंगे। लेकिन इसमें आप देख सकते हैं फिल्टर एकदम ड्राई है, इसके ऊपर कुछ भी ऑयल नहीं है। या फिर वो इसलिए हो सकता है कि उसमें ब्लो बाई की प्रॉब्लम वो ज़्यादा आती है। खैर जो भी केस है, मैंने आज तक किसी भी एक्टिवा का फिल्टर है उसको क्लीन नहीं किया है, मैं सीधा change करता हूँ। लेकिन इसका जो फिल्टर है वो क्लीन किया जा सकता है। हर 12,000 पे replace तो करना ही है, लेकिन हर 4,000 या 6,000 किलोमीटर पर आप इसको साफ भी कर सकते हैं। तो मैं इसको क्लीन करने वाला हूँ। और साथ ही साथ इसकी जो ये वाली असेंबली है इसको भी आपको इंस्पेक्ट करना होता है एक्सेसिव ब्लो बाई के लिए। अगर यहाँ पर आपको ऑयल दिखता है ज़्यादा क्वांटिटी में इस साइड, इस साइड या फिर आगे की साइड, that means कि जो स्कूटर है उसकी जो पिस्टन रिंग्स हैं उनके साथ कुछ ज़्यादा इश्यू है, या फिर आप उसको हाईवे पर बहुत ज़्यादा चला रहे हैं, थोड़ा कम कीजिए क्योंकि वो इस पर्पज़ के लिए नहीं बना है। तो बस इन सब की क्लीनिंग करनी है। जो Air Filter है उसको हम हवा से क्लीन करेंगे कंप्रेस्ड एयर की हेल्प से, और हम कंप्रेस्ड एयर इस साइड अप्लाई करेंगे क्योंकि ये साइड ज़्यादा साफ रहती है कंपेरेटिवली इस साइड के। तो इस साइड से हम हवा फोर्स करेंगे तो जो डस्ट पार्टिकल्स हैं वो बाहर निकल जाएंगे। अगर हम इस साइड से क्लीन करने चलेंगे तो हम जो डस्ट पार्टिकल्स हैं वो इसके अंदर और फंसा रहे हैं। ये चीज़ याद रखने वाली है, इस साइड से क्लीन करना है, इस साइड से नहीं करना है।
और बस कुछ इसी तरीके से बाकी के जितने भी पैनल्स हैं उनको भी क्लीन करना है। और क्लीनिंग के बाद इन सब की फिटिंग करनी है और जैसे इनको डिसमेंटल किया था एज it is इनको फिर से फिट करना है। और कोई भी प्रिकॉशन नहीं है, अगर होती तो ऑब्वियस सी बात है मैं आप लोगों को बता ही देता। तो अभी बस video ऑलरेडी बहुत लंबी हो चुकी है, तो इन सारी चीज़ों को मैं फिर से असेंबल करके लगा देता हूँ और उसके बाद जो आगे की स्टेप्स हैं उनके बारे में आपको बताता हूँ। तो अभी जो नेक्स्ट स्टेप बचता है वो है इसकी जो वाल क्लियरेंस है उसको check करना। अब वो इस video में मैं इंक्लूड नहीं कर पाऊँगा because this is already too much of work. उसके लिए मैं एक सेपरेट video बना दूंगा, तो उससे आपको पता चल जाएगा कि जो वाल क्लियरेंस है वो कैसे check करनी है। आप उसको फिर इस video में, आई I mean mean, जो major service है उसके अंदर आप इंक्लूड कर सकते हैं। और जो सबसे लास्ट स्टेप बचता है वो ये है कि ये सब करने के बाद आप इसको एक बार फिर से check कर लें, इसमें मतलब कुछ और प्रॉब्लम रह गई है, कोई भी सीरियस इशू वगैरह है तो वो आप रिजॉल्व कर दें, जैसे कि आगे की सस्पेंशन, पीछे की सस्पेंशन, इसकी हैंडल टी हो गई, कॉन्सेट हो गई और जो भी बाकी की चीज़ें हैं वो। तो बस इसी के साथ जो major सर्विसिंग की video है वो होती है कंप्लीट। और बस इस video में इतना ही था और इसको बनाने में तीन से चार दिन के लगभग लग गए हैं। तो बीच में जो आपने ट्रांजिशंस देखे हैं ना मेरे अंदर, वो उसी की वजह से है। बस यही था इस वाली video के लिए। फिर मिलेंगे कभी किसी और video में, तब तक के लिए बाय बाय।